आपकी दुकान स्टोर में रखे सामान का पूरा खाता तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
रूपा जी, बहुत सारे दर्शक हैं जिनका सवाल लगातार सोयाबीन को लेकर आ रहा है। रूपा जी, हमने देखा है कि सरकारी आंकड़ा सोपा के आंकड़े से भी ज्यादा है कि सोपा ने उत्पादन का आंकड़ा दिया था अपने हाल ही के सर्वे में कि इस बार सोयाबीन का उत्पादन लगभग 119 लाख टन रह सकता है। सरकारी आंकड़ा सोपा के उत्पादन आंकड़े से भी कई ज्यादा था, लेकिन फिर हमने प्रोडक्शन भी प्रभावित होते देखी है भारी बारिश की वजह से। भारी बारिश की वजह से सोयाबीन की जो फसलें हैं वो भी खराब होती नजर आई हैं। और अब दूसरा, पोल्ट्री इंडस्ट्री सरकार से डिमांड कर रही है कि सोया डीओसी का इंपोर्ट किया जाए। रूपा जी, सरकार भी ये कह रही है कि जब सोयाबीन का उत्पादन इतना रह रहा है पूरे देश में, पिछले साल के मुकाबले लगभग 14-15% ज्यादा रह सकता है सोपा के अनुसार, तो क्या सोया डीओसी का इंपोर्ट वाकई में करना चाहिए? क्या जरूरत है अभी इस चीज की?
देखिए, ये तो अभी डिपेंड करेगा कि अराइवल्स कैसे होते हैं और इंपोर्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ये सरकार का डिसीजन होगा कि देखना होगा कि किस तरीके से आगे स्ट्रेटेजी को बनाया जाता है और क्या इसकी कंजम्पशन रहती है और कैसा डिमांड जो है वो पिकअप होता हुआ दिखाई देता है और प्रोडक्शन कैसा निकल कर आता है, ये सब उन चीजों के ऊपर डिपेंड करेगा। और लेकिन अभी जो स्थिति बनती हुई दिखाई दे रही है हम उस पर बात कर सकते हैं। जिस तरीके से कल जो खबरें निकल कर आई थी, एक दो मंगलवार को शायद ये एक अपडेट निकल कर आया था कि सरकार ने कहा है कि किसानों के हित में कि फिलहाल डीओसी का आयात नहीं होगा, ऐसी खबरें मार्केट में निकल कर आई हैं।
जी।
और अभी उसके इम्पैक्ट की वजह से भी हमने देखा है कि सोयाबीन के प्राइसेस ऊपर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं और ट्रेडर्स अभी काफी एक्टिव हैं इसके अंदर, क्योंकि जिन्होंने काफी ऊपरी स्तरों पर माल खरीदा था वो नीचे से फिर से बाइंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं और कीमतों को अपसाइड पर ले जाते हुए नजर आ रहे हैं और उनको सस्टेन कर रहे हैं कि ताकि यहाँ पर एक बार फिर से बाइंग निकले और वो ऊपरी स्तर आए और वहां पर वो अपना माल निकाल पाए। तो आप इस स्ट्रेटेजी के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे लगता है कि इसमें एक बार अपसाइड मोमेंटम आता हुआ दिखाई दे रहा है और ये अपसाइड बढ़ सकता है और यहाँ से बाजार जो है सोयाबीन का एक बार 6800 से 7000 तक जा सकता है। जनवरी वायदा की मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ कि इसमें अभी जो है 6580 के आसपास देखने को मिल रहा है, इसमें 6800 से 7000 का स्तर आने वाले कुछ दिनों में देखने को मिल सकता है।
जी, तो यानी कि अभी हाल फिलहाल में सरकार ने भी डिसीजन सोयाबीन किसानों के हित में ही दिया है कि इंपोर्ट नहीं किया जाएगा, ऐसी खबरें निकल के सामने आ रही हैं मार्केट से, बाजारों से। और वैसे देखा जाए तो सही भी है, क्योंकि जब घरेलू उत्पादन ही इतना ज़्यादा बताया जा रहा है तो भला फिर सोया डीओसी का आयात क्यों ही करना। और पोल्ट्री को उस समय खरीदारी कर लेनी चाहिए थी जब सोयाबीन अपनी MSP के आधे से भी नीचे भाव पर बिकती नजर आ रही थी, तो उस समय पोल्ट्री इंडस्ट्री को सोयाबीन का अपना स्टॉक बनाकर चल लेना चाहिए था।
रूपा जी, आखिरी सवाल रहेगा मेरा आपसे कि आज के आपकी तरफ से agri कम्युनिटीज़ के टॉपिक्स क्या रहेंगे जिनमें अच्छा मुनाफा कमा के चला जा सकता है?
देखिए, अगर आज agri कमोडिटीज में नजर डालें तो अभी सोयाबीन एज यूजुअल तेजी की तरफ है और अब ग्वार उठती हुई नजर आ रही है। ग्वार के अंदर बाइंग में रहा जा सकता है और प्लस बिनोला खल एज यूजुअल जैसे कि इसमें तेजी बनती हुई दिखाई दे रही है, तो मुझे लगता है बिनोला खल में भी बाइंग की जा सकती है।
जी।
तो बिनोला खल, ग्वार और सोयाबीन, ये तीन कमोडिटी ऐसी हो सकती हैं जो आने वाले कुछ दिनों में अच्छा मुनाफा देती हुई नजर आ सकती हैं।
बहुत शुक्रिया रूपा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी साझा करने के लिए। तो जैसे कि रूपा जी ने बताया कि बिनौला खल, ग्वार और सोयाबीन, ये तीन कम्युनिटीज़ ऐसी हैं जिनमें आप आज इंट्राडे में भी और आगे भी खरीदारी में रह सकते हैं। तो फिलहाल सिलसिला बाज़ार का मैं अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।
आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक झटपट पहुंचाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।